चलिए, मैं बता रहा था आपको केल्विन के बारे में। तो केल्विन के बारे में पढ़ता रहा था, तो केल्विन के बताने से पहले मैंने आपको बताया था कि केल्विन स्केल क्या होती है। तो केल्विन स्केल के बारे में थोड़ा पढ़ लेते हैं। एक तरफ आप ले लो इस तरह से, एक तरफ आप ले लो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड, यानी एक तरफ ले लो सेंटीग्रेड स्केल और एक तरफ ले लो आप केल्विन स्केल, ठीक है। देखो अब आपको क्या करना है, केल्विन स्केल सेंटीग्रेड के जितने भी आपके ताप हैं, टेम्परेचर हैं, उन्हें केल्विन में बदलना है। तो आप क्या करोगे, नॉर्मली सिंपली एक फार्मूला लगाना, के बराबर होता है, के इक्वल टू होता है zero degree centigrade plus two hundred seventy three point one five, okay, यानी जीरो डिग्री सेंटीग्रेड प्लस दो सौ तिहत्तर पॉइंट पंद्रह। यहाँ आप जीरो यहाँ सेंटीग्रेड की वैल्यू रख देना तो आप नॉर्मली जितनी भी आप सेंटीग्रेड से केल्विन में टेम्परेचर को बदल सकते हैं। चलिए एक दिखाता हूँ बदल को, बदल के आपको। एक टेम्परेचर लेते हैं, जैसे मैंने एक टेम्परेचर ले लिया तीस डिग्री सेंटीग्रेड ले लें या कोई भी ले लो आप, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड ले लो। चलो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड को केल्विन में बदलना है तो क्या करोगे, केल्विन बराबर होता है जीरो डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है। तो जीरो डिग्री को तो जीरो ही डिग्री लिखोगे, plus two hundred seventy three point one five kelvin, ठीक है, दो सौ तिहत्तर पॉइंट वन, तो इसमें ऐड करोगे तो दो सौ तिहत्तर पॉइंट पंद्रह केल्विन, ठीक है। यानी जीरो डिग्री सेंटीग्रेड जो इक्वल बराबर होता है दो सौ तिहत्तर पॉइंट पंद्रह केल्विन के बराबर होता है। याद रखना है, कोई कोई क्वेश्चन आता है। जीरो डिग्री सेंटीग्रेड कितने केल्विन के बराबर होता है, दो सौ तिहत्तर पॉइंट पंद्रह केल्विन के बराबर होता है। चलिए आप खुद करिएगा, आपके लिए होमवर्क है। तीस डिग्री सेंटीग्रेड आप क्या करोगे, आपको करना क्या है, sorry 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 दोस्तों डिस्टर्ब हो गया था। आपको करना क्या है, आ, आपको मेनली करना क्या है, मैं आपको देता हूँ तीस डिग्री सेंटीग्रेड को केल्विन में बदलना है, ठीक है, और कमेंट करना। तीस डिग्री सेंटीग्रेड को किस में बदलना है आपको, केल्विन में। फॉर्मूला मैंने बता दिया है केल्विन में बदलने का, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड प्लस दो सौ तिहत्तर पॉइंट पंद्रह, ठीक है, प्लस दो सौ तिहत्तर पॉइंट पंद्रह, ठीक है। आगे चलते हैं। कभी कभी आपसे पूछता है, देखो एक और मैं बोलूँ, अगर आपको नेगेटिव में अगर वैल्यू बदलनी है, माइनस बताओ, अगर नेगेटिव में वैल्यू बदलनी है तो नेगेटिव में कैसे बदलोगे? ये तो नॉर्मल हमने बदल ली, नेगेटिव में हम कैसे बदलेंगे? तो देखो नेगेटिव में आपको देता हूँ माइनस दो सौ तिहत्तर पॉइंट पंद्रह, इसको केल्विन स्केल में बदलो।
दो सौ तिहत्तर पॉइंट पंद्रह, इसको केल्विन बदलना, माइनस दो सौ तिहत्तर पॉइंट पंद्रह, तो फॉर्मूला तो वही रहेगा भाई, फॉर्मूला थोड़ी ना बदल जाएगा। के इक्वल टू होता है जीरो डिग्री सेंटीग्रेड प्लस दो सौ तिहत्तर पॉइंट पंद्रह, तो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड की जगह कितना सेंटीग्रेड दे रखा है, दो सौ तिहत्तर पॉइंट पंद्रह, तो माइनस लिखो, माइनस दो सौ तिहत्तर पॉइंट पंद्रह, ठीक है, माइनस दो सौ तिहत्तर पॉइंट पंद्रह प्लस इसके साथ है दो सौ, फॉर्मूला में है ये प्लस वाला दो सौ तिहत्तर पॉइंट पंद्रह, ठीक है। अब भी देखो प्लस और माइनस कट जाएंगे तो के बराबर कितना आ जाएगा आपका जीरो, कितना आ जाएगा जीरो, कितना आ जाएगा जीरो केल्विन, कितना आएगा जीरो केल्विन। अब याद रखना ये जो केल्विन है, जीरो केल्विन है, यही होता है आपका एब्सोल्यूट टेम्परेचर। क्या होता है ये जीरो केल्विन, क्या होता है आपका जीरो केल्विन होता है आपका एब्सोल्यूट, एब्सोल्यूट, एब्सोल्यूट टेम्परेचर, ठीक है। क्या होता है ये एब्सोल्यूट टेम्परेचर, एब्सोल्यूट टेम्परेचर होता है, ठीक है, जीरो डिग्री केल्विन, यानी जीरो डिग्री केल्विन आपका होता है एब्सोल्यूट टेम्परेचर। तो आपको इसमें ये समझ में आया। अब नेक्स्ट चलते हैं, इसको हिंदी में कहते हैं परम ताप। क्या कहते हैं इसको हिंदी में? परम ताप। इसको हिंदी में कहते हैं परम ताप, परम ताप, ठीक है, यानी जीरो डिग्री से जीरो डिग्री केल्विन को कहते हैं परम ताप, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं आपका केल्विन के ऊपर चलते हैं। केल्विन अब हमें पढ़ना क्या है, सिर्फ नॉर्मली पढ़ लो, ये तो इतना मैंने समझा दिया। केल्विन जो होता है ताप का मात्रक है, सामान्यतः वायुमंडलीय दाब या प्रेशर। देखो केल्विन होता क्या है, सामान्य यानी नॉर्मली जो वायुमंडलीय दाब होता है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है, पर गलते बर्फ यानी मेल्टिंग आइस, गलते बर्फ के ताप तथा उबलते जल के ताप के सौवें भाग को एक केल्विन कहते हैं, याद रखना ये, ठीक है। केल्विन नॉर्मली होता क्या है, ये नॉर्मली ये तो बता देते हैं कि केल्विन ये होता है, ठीक है, ये नहीं बताते कि केल्विन डीपली ये होता क्या। तो डीपली आपने समझ लिया, नॉर्मल एटमॉस्फेरिक प्रेशर पर जो आपका गलते बर्फ के ताप यानी मेल्टिंग, किसका मेल्टिंग, अगर जो आइस है वो मेल्ट हो रही हो और जल जो है वो उबल रहा हो, तो उसका कितना भाग निकालना है, उसका सौवां भाग निकालना है। कितना भाग निकालना है, सौवां भाग, वो होता है आपका एक केल्विन। क्या होता है वो आपका एक केल्विन, ठीक है, समझ गए होंगे यहाँ पे, ठीक है, एक केल्विन समझ गए आप, ठीक है। अब आगे चलते हैं, आपका नेक्स्ट टॉपिक है बच्चों आपका एम्पियर। नेक्स्ट है आपका एम्पियर। विद्युत धारा का मात्रक है, मैंने पहले पार्ट में बताया है एम्पियर जो है विद्युत धारा का मात्रक है, और ये भी बताया था कि एम्पियर होता क्या है। एक एम्पियर वह विद्युत धारा है जो निर्वात में, निर्वात मतलब वैक्यूम में जहां हवा ना हो, एक मीटर की दूरी पर स्थित दो सीधे लंबे व समानांतर तारों, दो सीधे लंबे और समानांतर मतलब पैरेलल, पैरेलल जो तार हो में प्रभावित एक एम्पियर वह विद्युत धारा है जो निर्वात में एक मीटर की दूरी पर स्थित दो सीधे लंबे व समांतर तारों में प्रभावित होने पर प्रत्येक तार की प्रति मीटर लंबाई पर तारों के बीच टू इंटू टेन की पावर माइनस सेवन न्यूटन का बल या फोर्स उत्पन्न करती है। ये है एम्पियर। देखो कितना क्या होता है, ठीक है। तो एक एम्पियर वह विद्युत धारा है, ठीक है, वह इलेक्ट्रिक करंट है जो वैक्यूम में एक मीटर की दूरी पर स्थित दो सीधे लंबे तार, एक मीटर की दूरी पर स्थित दो सीधे लंबे व समानांतर पैरेलल, और तार जो कैसे होने चाहिए, पैरेलल होना चाहिए, उसमें जो प्रभावित होगी, जो धारा उसमें प्रभावित होगी, और प्रत्येक तार की प्रति मीटर, प्रत्येक तार की प्रति मीटर लंबाई पर तारों के बीच कितना बल उत्पन्न करें, दो गुणा दस की घात माइनस सात। कितना बल उत्पन्न होना चाहिए, दो गुणा दस की घात माइनस सात, टू इंटू टेन की पावर माइनस सेवन न्यूटन का बल या फोर्स उत्पन्न हो, वो होता है हमारा एम्पियर। और एम्पियर विद्युत धारा का मात्रक है। दोस्तों आज थोड़ी मिस्टेक हुई होगी, उसके लिए सॉरी, लेकिन क्या करूं, हो जाती है कभी-कभी। ये वीडियो आपका पूरा हुआ, कैसा लगा आपको बताना। Thank you.